नमस्कार, स्वागत है आपका loksabha TV पर। मैं हूं Manoj Verma और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम AGENDA. संसद का मानसून सत्र आज सोमवार 19 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। संसद का मानसून सत्र 13 अगस्त तक चलेगा। संसद परिसर में कोविड से जुड़े सभी प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा। कामकाज की दृष्टि से संसद का यह सत्र भी खासा व्यस्त रहने वाला है। संसद सत्र से पहले सर्वदलीय बैठक भी हुई, जिसकी अध्यक्षता loksabha अध्यक्ष ओम बिरला जी ने की। लेकिन आइए देखते हैं सबसे पहले कि संसद का ये मानसून सत्र जो आज से शुरू हो रहा है, आज का AGENDA क्या है।
शिक्षा मंत्रालय से प्रश्नकाल के दौरान ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देना, तकनीकी शिक्षा गुणवत्ता सुधार कार्यक्रम तथा महाराष्ट्र में नए केंद्रीय विद्यालय स्थापित किए जाने से संबंधित प्रश्न पूछे जाना है। वहीं पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय से पेट्रोलियम उत्पादों की बढ़ती कीमतें तथा प्राकृतिक गैस का उत्पादन से जुड़ा प्रश्न पूछा जाएगा। सदन की आज की कार्यसूची में विचार तथा पारित किए जाने के लिए दो विधेयक सूचीबद्ध हैं। ये विधेयक हैं फैक्टर विनियमन संशोधन विधेयक 2020 तथा राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमिता और प्रबंधन संस्थान विधेयक 2021।
जाहिर तौर पर जो सोमवार की कार्यसूची है loksabha की, उसमें सबसे पहले सवाल जो है वो कोविड से जुड़ा है। इस पे हम चर्चा करेंगे। कई महत्वपूर्ण सवाल आज के प्रश्नकाल की सूची में शामिल हैं। लेकिन सर्वदलीय बैठक loksabha अध्यक्ष ओम बिरला जी ने रविवार को बुलाई और उसमें सरकार और विपक्ष की ओर से तमाम नेता शामिल हुए और एक राय बनाने की कोशिश की गई कि संसद का ये सत्र चले, विपक्ष अपने मुद्दे उठाए, सरकार उस पर चर्चा करने को तैयार है। स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा। आइए सबसे पहले सुनते हैं कि loksabha अध्यक्ष ओम बिरला जी ने क्या कहा।
संसद का मानसून सत्र 19 जुलाई 13 अगस्त तक चलेगा। कुल 19 बैठकें होगी। कोरोना प्रोटोकॉल और स्वास्थ्य मानकों का व्यापक इंतजाम के साथ ये सत्र चलेगा। आज सभी दलों के नेताओं के साथ चर्चा हुई है। सभी नेताओं ने विभिन्न मुद्दे रखे हैं। मेरी कोशिश होगी कि सरकार और प्रतिपक्ष दोनों मिलकर विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हो, सार्थक चर्चा हो, सकारात्मक चर्चा हो, विधायी कार्य भी में भी पर्याप्त समय, पर्याप्त अवसर सभी मान्य सदस्यों को मिले। छोटी पार्टी के दल के नेताओं को भी पर्याप्त समय और पर्याप्त अवसर दिया जाएगा। ये सत्र पिछले सत्रों की तरह उपयुक्तता रहे, जनता के प्रति जवाबदेह संसद रहे और माननीय संसद सदस्य भी अपने क्षेत्र की समस्या भी उठाएंगे, देश हित और जनहित के मुद्दों को उठाएंगे, उसके लिए पर्याप्त समय, पर्याप्त अवसर दिया जाएगा। पिछले दो वर्ष के अंदर सभी दलों के सहयोग से सदन के नेता माननीय प्रधानमंत्री जी और सभी दलों के नेताओं ने सार्थक सहयोग किया, जिसके कारण सदन की उत्पादकता 122 प्रतिशत रही। 107 विधेयक पारित हुए। सभी विधेयकों पर आवंटित समय से ज़्यादा चर्चा हुई, सार्थक चर्चा हुई। मुझे आशा है इस सत्र में भी सभी दलों का अपेक्षित सहयोग मिलेगा और सभी दल देश हित और जनहित के मुद्दों पर व्यापक चर्चा, विचार।
जैसा कि loksabha अध्यक्ष ओम बिरला जी ने आ, कहा कि सत्रहवीं loksabha का अब तक का जो कामकाज रहा है वो कामकाज की दृष्टि से खासा उत्पादकता वाला रहा है। 122 प्रतिशत से ज़्यादा कामकाज एक रिकॉर्ड उत्पादकता वाला रहा है। बिलों के लिहाज से भी संसद का अब तक का जो कामकाज रहा है सत्रहवीं loksabha का, उसने भी नए रिकॉर्ड बनाए हैं। लेकिन संसद का मानसून सत्र अपने उसी तरह से शुरू हो रहा है जिस तरह कोविड से पहले होता था, यानी 11 बजे संसद की दोनों सदनों की कार्रवाई 11 बजे शुरू होगी अपने तय समय के अनुसार। और इस बार के सत्र में भी सरकार का जहां एक लंबी सूची है बिलों की, वो सरकार पेश करना चाहेगी, सत्ता पक्ष रखना चाहेगा, इसमें विपक्ष के पास भी मुद्दों की एक लंबी सूची है। संसद का ये सत्र, मानसून सत्र कैसा रहने वाला है, एक प्रतिक्रिया भाजपा सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी से लेना चाहूंगा जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। राजेंद्र अग्रवाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है loksabha TV पर। आपसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूं कि संसद का जो मानसून सत्र है, बारिश हो रही है लेकिन हंगामेदार सत्र की उम्मीद की जा रही है, आप कैसे देखते हैं?
नहीं, मानसून सत्र है और बाहर भी मानसून सक्रिय है।
जी। जी।
छींटे तो जरूर सदन के अंदर भी पड़ेंगे, बरसात होगी, गड़गड़ाहट होगी, कोई बिजली भी कौंधेगी, पर मुझे उम्मीद है कि इस सारे काम के बीच में जो नियमित कार्य है, संवाद का जो कार्य है, कभी भी हंगामा ये संवाद के ऊपर भारी न पड़े, ये एक संसदीय परंपरा है, कोशिश है, जैसा माननीय स्पीकर महोदय ने भी कहा।
जी। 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 जी।
और शुरुआती कुछ इस प्रकार की बातें होती हैं, लेकिन अंततः विपक्षी भी पूरा सहयोग करते हैं। उसी कारण से उत्पादकता loksabha की इतनी अधिक संभव हो पाती है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि मानसून का जो मिजाज है वो थोड़ा ज़रूर दिखाई देगा, परंतु कुल मिलाकर के एक प्रोडक्टिव ये सत्र रहेगा।
जी।
विपक्षी अपनी बात कहेंगे, सत्ता पक्ष अपनी बात कहेगा, अन्य लोग भी अपनी अपनी बात कहेंगे और जो एक विधायी कार्य है वो भी होगा। तेईस बिल लिस्ट किए गए। आज की जहाँ तक बात करें, आज तो प्रारंभ में कुछ शपथ ग्रहण भी हैं कुछ माननीय नए सदस्यों के, फिर माननीय प्रधानमंत्री जी नई मंत्रिपरिषद का परिचय कराएंगे, फिर ऑबिचुरी रेफरेंसेस भी हैं, फिर क्वेश्चन आवर चलेगा और क्वेश्चन आवर के अंदर पहले दो सवाल जैसा आप भी जिक्र कर रहे थे कोविड से संबंधित हैं, तो ये सब चलेगा।
जी। जी। जी।
और मैं समझता हूँ कि विधायी कार्य के नाते भी दो बिल आज लिस्ट किए गए हैं। मुझे उम्मीद है कि सत्र थोड़ा हंगामेदार भी होगा और जैसा मैंने प्रारंभ में कहा कि थोड़े बादल भी बरसेंगे, कुछ गर्ज गर्जना भी होगी, बिजली भी चमकेगी, लेकिन अंततः मानसून जिस प्रकार से पृथ्वी के लिए शुभ होता है उसी प्रकार से ये सत्र लोकतंत्र के लिए बहुत शुभ होगा।
जी। जी बिल्कुल, आपने लोकतंत्र की बात की है। मैं अगर इस बात का उल्लेख करूं कि सत्रहवीं loksabha का अधिकांश समय जो है, अगर अधिकांश मैं सत्रों की बात करूं तो कोविड की एक चुनौती रही है। इसके बावजूद हमने देखा कि माननीय सांसद सत्रों के दौरान देर रात तक बैठकर उन्होंने चर्चा की। इससे पहले जो भी सत्र हुए हैं और एक नया रिकॉर्ड कामकाज का बना है इस मानसून सत्र में। इस बार भी कोविड नियमों का पालन किया जाएगा, लेकिन सदन की कार्रवाई, दोनों सदनों की कार्रवाई 11 बजे शुरू होगी। ये कोविड की चुनौती कितनी बड़ी रही है अब तक आ, संसद संसद के लिहाज से?
देखिए को कोविड की चुनौती इस रूप में बहुत गंभीर रही है कि उसमें सोशल डिस्टेंस रखना है, उसके अंदर अन्य जो प्रोटोकॉल्स हैं उसके उसका पालन करना है, मास्क लगाना इत्यादि इत्यादि। तो उसके अंदर जब आप किसी एक कक्ष में बैठे हुए हैं, वो कितना भी बड़ा हो, sansad bhavan जितना भी बड़ा हो, तो भी वहाँ पर इस प्रोटोकॉल का पालन करने में थोड़ी कठिनाई होती है।
जी।
तो शुरुआती जो सत्र हमने शुरुआत में जब कोरोना का प्रकोप बढ़ा तो हम मानसून सत्र भी नहीं कर पाए थे, शीतकालीन सत्र भी नहीं कर पाए थे। बाद में बजट सत्र ही एक प्रकार से हुआ। फिर इस बार जो है बजट सत्र के पश्चात ये मानसून सत्र भी हो रहा है। तो वो जो सावधानियां थी, स्वास्थ्य को लेकर के सर्वाधिक सतर्क रहना स्वाभाविक भी था। और ध्यान होगा कि उस दौरान हमारे कई सांसद जो सत्र में भाग भी ले रहे थे वो भी संक्रमित हुए, उनको भी कठिनाई का सामना करना पड़ा।
जी।
तो ये जो चुनौती थी उसके अंदर सत्र की अवधि भी कम रहती थी। पहला जो कोविड के पश्चात सत्र हुआ उसके अंदर तो केवल चार घंटे ही हम लोग बैठते थे। और मैं ऐसा समझता हूँ कि सामान्यतया प्रत्येक सांसद बेहद गंभीरता के साथ सत्र के अंदर भाग लेता है, लेते हैं प्रत्येक सांसद, और वहाँ उपस्थित होते हैं। और ये जो कोरोना के दबाव के कारण से समय की उपलब्धता क्योंकि कम है, इसलिए उस समय की कम उपलब्धता को कंपनसेट करने के लिए अधिक समय तक काम करने की उनकी कोशिश रहती है।
जी।
और इसलिए देर रात तक संसद बैठी, loksabha भी rajyasabha भी। तो इस बार भी यदि वैसा कुछ गैप है उसको पूरा करने के लिए संसद सांसद प्रयास करेंगे। केवल 19 सिटिंग्स इसके अंदर होने वाली हैं, अन्यथा सामान्यतः पाँच हफ्ते छः हफ्ते तक सत्र चलता था।
जी।
तो इस कम समय में अधिक काम हो इसके लिए आवश्यकता होगी, तो अधिक देर तक बैठना, अच्छी चर्चा करना, ये स्वाभाविक है, ये होगा, मुझे ऐसी उम्मीद है।
आ, करीब तेईस बिल जो हैं, विधेयक जो हैं, इस बार मानसून सत्र के लिए सूचीबद्ध सरकार की तरफ से आ, किए गए हैं। इसमें कौन कौन से महत्वपूर्ण विधेयक हैं जिनकी आने की उम्मीद है इस सत्र में?
देखिए, विधेयक तो सारे ही बहुत महत्वपूर्ण हैं और देखा जाए तो हमने अधिक बिल पास करने का एक अच्छा कीर्तिमान बनाया है, परंतु संसद के सामने इतना काम बकाया है, यानी इतने काम जो है संसद के पास हैं, आम आदमी से जुड़े हुए, उसकी तकलीफों से जुड़े हुए, उनको दूर करने के लिए, तो सारे ही बिल महत्वपूर्ण हैं और उन पर चर्चा होगी।
जी। जी।
मुझे उम्मीद है, जैसे पिछले सत्र के अंदर भी जहाँ तक मुझे ध्यान है, थोड़ा बहुत चूक हो सकती है मुझसे, कि हंड्रेड परसेंट जो है बिलों को हम लोग अटेंड कर पाए, तो इसी प्रकार से शत प्रतिशत बिलों को हम जो है इस बार पास करेंगे।
जी।
और ये भी हो सकता है कि बीच में कोई एजेंडे में थोड़ी वृद्धि हो। तेईस बिल आज इंट्रोड्यूस किए गए, मतलब लिस्ट में हैं, कार्यसूची के अंदर, कुल मिलाकर के सत्र की कार्यसूची में है वो एक प्रकार से, तो इसमें और भी वृद्धि हो सकती है।
जी। जी।
अच्छे ढंग से अच्छी चर्चा के बाद हम लोग सारे इन बिलों को पास करें, क्योंकि ये सारे के सारे बिल जन आकांक्षाओं से जुड़े हुए हैं, जनता की समस्याओं को दूर करने की दृष्टि से उनका महत्व है और इसलिए इनका जो है समय रहते या शीघ्र इनका पास किया जाना आवश्यक भी है।
जी। जाहिर सी बात है, कोविड चुनौती को देखते हुए तमाम तरह की चुनौतियां खड़ी देश की अर्थव्यवस्था के सामने भी हुई हैं, आम आदमी के सामने भी हुई हैं। आम आदमी की समस्याएं कम हों, सरकार ने इसके लिए समय समय पर राहत पैकेज का भी ऐलान किया, तमाम तरह के कदम भी उठाए, संसद सत्र भी लगातार चले, माननीय सांसद सदस्यों ने अपने अपने क्षेत्रों में बेहतर काम भी किया ताकि लोगों की जो दुख दर्द हैं उनके वो कम हो सकें, समस्याएं कम हो सकें। इसी के साथ प्रश्नकाल की जो सूची सोमवार की है उसमें सबसे पहला सवाल ही जो है वो वैश्विक महामारी का पर्यटन पर असर, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है आज के प्रश्नकाल का। साथ ही कोविड से जुड़े कई और भी सवाल हैं और सवालों की सूची में ये सबसे पहले सवाल है राजेंद्र अग्रवाल जी। जाहिर तौर पे सांसद सदस्यों के मन में तमाम तरह के सवाल हैं कोविड को लेकर, देश की अर्थव्यवस्था का सवाल है, लोगों की रोजी रोटी का सवाल है। आप पहले इस सवाल को कैसे देखते हैं कि पर्यटन उद्योग पर जो असर पड़ा है देश के, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, पर्यटन जो है सर्वाधिक बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है और अभी भी अभी भी मान लीजिए कुछ पर्यटन के लिए लोग जा रहे हैं, पर्यटक जा रहे हैं, तो ये चिंता रहती है कि वो भीड़ भाड़ में न इकट्ठा हों।
जी।
और पर्यटन के लिए कोई व्यक्ति जाता है तो थोड़ा सा एक मौज मस्ती भी का भी भाव उसके अंदर रहता है, तो उसमें वो चूक भी होती है।
जी।
अब चूक होती है तो ये चिंता होती है कि कहीं कोई कठिनाई ना बढ़ जाए। तो पर्यटन का सारा का सारा जो उद्योग है वो बहुत प्रभावित हुआ है, पर्यटकों की संख्या घटी है। और पर्यटन एक देश की आर्थिक दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है, परंतु उसके अलावा भी अन्य जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनका भी एक प्रकार से इंडिकेटर है कि यदि पर्यटन ठीक है तो अन्य चीज़ें भी थोड़ा सा और बेहतर होंगी। देखा जाए तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है या अन्य चीज़ें, उसमें बहुत सुधार है, लगभग सामान्य गति से चल रहे हैं। तो लेकिन पर्यटन के अंदर भी लोग अच्छे से अच्छे ढंग से आएँ जाएँ, और इसके लिए वही बात है जो माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि सावधानी बरतें, वैक्सीनेशन कराएं। वैक्सीनेशन में समय लगेगा ही, एक दिन में इतनी बड़ी जनसंख्या को का वैक्सीनेशन संभव नहीं है, तो वैक्सीनेशन कराने के पश्चात ही टूरिज्म के लिए निकलें, इत्यादि इत्यादि बातें हैं।
जी।
लेकिन मैं समझता हूं कि आज का जो प्रश्न है, पहला प्रश्न, उसके उसका उत्तर देते समय भी माननीय मंत्री जी इस पर जरूर प्रकाश डालेंगे। देखा जाए दूसरा प्रश्न भी कोविड से संबंधित है, उसमें तो आर्थिक पैकेज जो दिया गया है, जो कुछ स्टिमुलस दिए गए हैं, पहले वाले में तो बहुत बड़ा लगभग इक्कीस लाख करोड़ का था वो वो दिया गया था।
जी। जी बिल्कुल।
बीच में और भी हमारी वित्त मंत्री महोदया ने घोषणा की, अभी भी इस बार दिया, उसके बारे में सवाल है। तो ये जो सारे हैं बातें आएंगी, और मैं ऐसा समझता हूँ कि छोटी मोटी कठिनाइयों के बावजूद कुछ तो डाउन इकोनॉमी जाती है, क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी से ही इकोनॉमी खड़ी होती है।
जी।
लेकिन कुल मिलाकर के इकोनॉमी का
और कोविड की कोविड की जो वैश्विक महामारी का पर्यटन पर असर पड़ा वो केवल भारत में नहीं, पूरी दुनिया में देखने को मिला है।
सभी जगह पर, हाँ, सारे दुनिया में है, सारी दुनिया में है।
पूरी दुनिया प्रभावित इस वैश्विक महामारी कोरोना से हुई है।
जी जी जी।
जो कोरोना संक्रमण है इससे पूरी दुनिया प्रभावित हुई है। जाहिर तौर पर हर दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है पूरा असर उस पर पड़ा है, बुरी तरह प्रभावित अर्थव्यवस्था हुई है। लेकिन भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए तमाम तरह के प्रयास किए, कोशिशें की। सरकार ने भी तमाम तरह के राहत पैकेज का ऐलान किया। कोविड से जो प्रभावित क्षेत्र हैं, खासतौर से उद्योग सेक्टर हो, लोगों की रोजी रोटी का सवाल हो, सरकार ने आगे बढ़कर पैकेज का ऐलान किया। अगर मैं एक बात कहूं कि कोरोना काल के दौरान सरकार ने एक तरह से एक नहीं दो दो तीन तीन बजट देने का काम किया तो गलत नहीं होगा। क्यों राजेंद्र अग्रवाल जी, अगर मैं इस बात को कहूं कि सरकार ने जो पैकेज के लिए ऐलान किया समय समय पर, आज इससे जुड़ा सवाल भी है। हालांकि सवाल महंगाई को लेकर भी है, सवाल लोगों की रोजी रोटी को लेकर भी है, लेकिन सरकार ने भी अपनी कहीं ना कहीं की एक गंभीरता दिखाई है, लेकिन सवाल पैकेज का है।
देखिए, ये स्वाभाविक था कि यदि कोविड जैसा एक वैश्विक संकट आता है जो इस प्रकार के कदम लेने के लिए मजबूर कर देता है कि ट्रेन्स बंद करनी पड़ी, ट्रेन्स का संचालन पूरी तरीके से बंद करना पड़ा, पूरा लॉकडाउन काफ़ी समय तक चला, और उसके पीछे का कारण ये था कि हमारे लिए या किसी भी सरकार के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता सामान्य व्यक्ति का जो जीवन है वो है, और इसलिए उसको ध्यान में रखते हुए कदम उठाए गए।
जी।
तो इसके अंदर बहुत अत्यंत स्वाभाविक था कि प्राथमिक प्राथमिकताएं बदलती।
जी।
जैसे पहली प्राथमिकता तो यही थी कि कोई व्यक्ति हमारे भूखा ना रहे, उसको जो है भोजन मिल जाए, उसको राशन मिल जाए। तो पहला जो दौर था उसमें उस बात की व्यवस्थाएं की गई। अब ये जो व्यवस्थाएं होंगी, सरकार कुछ करेगी तो वो कहीं ना कहीं से व्यवस्था तो फाइनेंस में से करनी पड़ती है। जो उसके पास आर्थिक संसाधन उपलब्ध हैं उन्हीं को प्राथमिकता बदल करके लगाना पड़ता है।
जी।
जैसे एक बड़ी सरल बात है, घर के अंदर भी कोई बीमार हो जाए तो आप यदि कोई चीज़ खरीदने वाले हैं, कोई लग्जरी आइटम खरीदने वाले हैं, कई बार तो ऐसा समझिए कि कोई बहुत ज़रूरी भी सामान है उसको भी पहले रोकते हैं, पहले उसके अपने परिवार में जो व्यक्ति बीमार हो गया उसके स्वास्थ्य की चिंता करते हैं। तो जो प्रायोरिटीज़ बदली और जैसे जैसे आवश्यकता हुई उसके कारण से अनेक बार वित्त मंत्री जी ने पैकेज की घोषणा की। पाँच दिन लगातार उन्होंने विभिन्न प्रकार के पैकेज घोषित किए और उसके कारण से बूस्ट आया इकोनॉमी के अंदर, भरोसा हुआ कि नहीं सरकार भी चिंता कर रही है और हमारा भी कर्तव्य है। जो खासतौर से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र थे उनको एक बूस्टर डोज दी गई। तो ये ठीक ही बात है कि बजट केवल जो हमारा औपचारिक बजट रहता है कि हम फरवरी में एक फरवरी को उसको प्रस्तुत करते हैं, उसके अलावा भी दो बार तीन बार जैसी आवश्यकता थी, जनता की आवश्यकता थी, जैसी जो है इकोनॉमी की आवश्यकता थी, उस हिसाब से घोषणाएं की गई।
जी।
उनका परिणाम भी बहुत अच्छा हुआ। हम अंततः इस संकट से निकले, हाँ, आम आदमी को राहत भी मिली, आम आदमी का जीवन भी सुरक्षित हुआ और साथ ही साथ अर्थव्यवस्था को भी एक गति प्राप्त हुई।
राजेंद्र अग्रवाल जी, कोई भूखा ना रहे, सरकार ने राशन की दृष्टि से लोगों को, जो गरीब हैं, आर्थिक दृष्टि से कमजोर लोग हैं, सबको राशन मिले, इसके लिए सरकार ने बार बार कदम उठाए। इस बार नवंबर तक के लिए भी पैकेज का ऐलान कर दिया गया। कोई भूखा ना रहे इस कोविड काल में, क्योंकि लोगों के सामने रोजी रोटी का एक संकट खड़ा हुआ और एक ये सच्चाई है, सरकार ने उसे संभालने की लगातार कोशिश की, लेकिन कोरोना एक ऐसा संक्रमण है जिसने पूरी दुनिया के सामने ये चुनौती खड़ी की है, लेकिन कोई भूखा ना रहे, इस भाव को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, ये बहुत ज़रूरी है। यदि कोई किसी शासन के अंदर कोई व्यक्ति भूखा रहता है तो हमारे यहाँ तो कहा गया कि उसके लिए वो राजा राज्य करने के लिए के योग्य नहीं है।
जी।
जैसे पुराने हमारे जो हैं, तो ये शासन ने व्यवस्था की और हमें इस बात का अभिमान है कि इतना बड़ा देश है, इस प्रकार की व्यवस्था माननीय प्रधानमंत्री जी ने की कि भूख के कारण, अन्य के कारण हो सकता है, कोरोना के कारण बहुत बड़ी हमारे यहाँ लोगों की जीवन हानि हुई है, परंतु भूख के कारण से किसी की मृत्यु नहीं हुई।
जी।
सरकार ने व्यवस्था की और जो अन्य संगठन हैं, सामाजिक स्तर के ऊपर जो एन जी ओज हैं या अन्य समाज सेवी संगठन हैं, उन्होंने भी इसके अंदर पूरा योगदान किया। और पहला जो का दस महीने तक आ, सरकार ने सबको मुफ्त राशन दिया, बड़ी संख्या में लगभग अस्सी करोड़ लोग उससे लाभान्वित हुए।
जी।
इस बार की प्राथमिकता बदली, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरा जो दौर था उसमें भी तीन महीने का तो राशन अभी भी दिया जा रहा है, जरूरत पड़ेगी तो और उसके विषय में निर्णय होगा। लेकिन उसके अलावा ऑक्सीजन की विषय था। अब ऑक्सीजन की जो सामान्यतः जरूरत होती है उस हिसाब से हमारे लिए पर्याप्त, हमारे पास पर्याप्त ऑक्सीजन थी, परंतु कोरोना की जो सेकंड वेव थी इसकी जो गति इतनी तेज थी और इसका प्रभाव इतनी तेजी से फेफड़ों को जकड़ देता था कि उसके कारण से ऑक्सीजन की एक प्रारंभिक अवस्था में किल्लत हुई।
जी।
सब प्रकार की कोशिशें की गई, वो कहा जल, थल, नभ, सब प्रकार से बाहर से मंगवाना, अपना प्रोडक्शन बढ़ाना, इंडस्ट्रियल गैस का भी इस्तेमाल करना जो इंडस्ट्री के लिए ज़रूरी होती है, ऐसा करके उस युद्ध को, उस लड़ाई को लड़ा गया और 10-15 दिन की थोड़ी तकलीफ हुई। लेकिन अब अब स्वाभाविक से फिर वही बजट की परिस्थिति आएगी।
जी।
अब बजट की एक प्रायोरिटी ये जरूर है और हुई कि प्रत्येक हॉस्पिटल के अंदर ऑक्सीजन की व्यवस्था हो, जहाँ कहीं पर आईसीयूज हैं या जहाँ कहीं पर बेड्स हैं होते ही हैं, तो चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो, जैसी हॉस्पिटल की क्षमता है, प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर भी हो, उसके लिए भी इंसेंटिव्स दिए गए हैं।
जी।
तो कुल मिलाकर के बजट का जैसे एक ये रूप भी बदला, या जो मेडिकल जो हमारी आवश्यकताएं हैं कुछ दवाओं के संबंध में एक ज़रूरत पड़ी, अब हम अनुमान लगा रही है सरकार, आगे क्या होगा निश्चित रूप से कोई नहीं कर सकता, ना हमारे वैज्ञानिक कह पा रहे हैं, क्योंकि ये बहरूपिया इस प्रकार का ये वायरस है, ये किस प्रकार से अटैक करेगा, क्या इसका व्याप होगा, क्या उसकी गहराई होगी, क्या इसका स्वरूप होगा, इसका अंदाजा लगाना कठिन है।
जी।
लेकिन तो भी हम पूरी तरीके से उसकी कोशिश कर रहे हैं और हमें विश्वास है कि तीसरी लहर या तो आएगी नहीं, आएगी तो हम उसका अच्छे ढंग से मुकाबला करेंगे।
जी। जी। जी बिल्कुल। तीसरी लहर की जहां तक बात है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी, सरकार भी लगातार लोगों को बार बार इस बात के बात के लिए सावधान कर रही है, सचेत कर रही है कि अगर आप कोविड बिहेवियर का पालन करेंगे, सरकार की गाइडलाइंस का पालन करेंगे तो इस तीसरी लहर को दूर रखा जा सकता है। टीकाकरण जरूर करवाएं, सरकार फ्री में टीका लगा रही है, टीका टीका केंद्र पर जाकर आप टीका जरूर लगवाइए। लेकिन इसको लेकर तमाम तरह के सवाल हैं। जाहिर तौर पर प्रश्नकाल की सूची में पहले दो सवाल कोविड से संबंधित ही हैं, तो तरह तरह के सवाल भी इसमें उठेंगे। राजेंद्र अग्रवाल जी, अगर मैं जानना चाहूँ, क्योंकि दूसरी लहर के दौरान चाहे आपने ऑक्सीजन का जिक्र किया, ऑक्सीजन की कमी हो, दवाइयों की कालाबाजारी का मुद्दा हो, सरकार ने अपनी तरफ से कदम उठाए, लेकिन जो एक लोगों का बिहेवियर रहा, और अभी भी हम देख रहे हैं, चूंकि पर्यटन से जुड़ा भी सवाल है, अर्थव्यवस्था देश की संभले, पर्यटन उद्योग संभले, लेकिन अगर लोगों की भीड़ भाड़ के कारण तीसरी लहर का आगमन हो जाता है तब क्या?
नहीं, देखिए चिंताजनक है और मुझे इस बात को आ, का मैं ज़रूर उल्लेख करना चाहूँगा कि दूसरी लहर इतनी घातक थी कि यदि मैं कहूँ, क्योंकि मेरा जो स्थानीय स्तर पर जो अनुभव है मैं उसी को पूरे देश के ऊपर कह सकता हूँ, क्योंकि जैसे कहते हैं एक देग देगची के अंदर एक चावल से अंदाज़ा हो जाता है कि सबकी क्या स्थिति है, और आंकड़े भी इस बात की गवाही देते थे।
जी। जी। जी।
दूसरी लहर के अंदर कोई व्यक्ति ऐसा होगा, कोई परिवार ऐसा होगा जिसका अपना कोई प्रिय है, जिसका अपना कोई परिचित, अपना कोई परिवार का सदस्य या रिश्तेदार इसमें न गया हो, यानी परिचित तो गया ही गया है।
जी।
इतना कष्टपूर्ण दूसरा दौर होने के बाद भी लोग लापरवाही कैसे कर पा रहे हैं, मुझे इस बात की चिंता भी होती है और मैं प्रार्थना करता हूं कि इस बात को समझें कि सावधानी बरतें।
सावधानी नहीं बरतेंगे, तीसरा दौर आया। अब आशंका यही है जो बताई जा रही है, अब जो 115 देशों के अंदर करीब करीब जो है ये वेरिएंट फिर सक्रिय हो गया है, एक और वेरिएंट सक्रिय हो गया है और आशंका है कि दूसरे दौर से भी ज़्यादा घातक ये होगा।
जी।
इसमें तो और भी बातें कही जा रही हैं, हालांकि मैंने प्रारंभ में कहा कि एकदम से सुनिश्चित व्यवहार क्या होगा इसके बारे में कहना मुश्किल है, तो भी हमको रेडी फॉर द वर्स्ट होना ही चाहिए। जो खराब से खराब स्थिति यदि आती है, हम होप फॉर द बेस्ट जरूर करें, परंतु रेडी फॉर द वर्स्ट हमको रहना ही पड़ेगा। तो इसमें सावधानी बरतनी चाहिए। लोग अपना, अपने दैनिक व्यवहार के अंदर उसका पालन करें। देखिए, जैसे हम दिन में दो बार तीन बार बाजार क्यों जाएं, एक बार अपना सामान ले आएं। जो थोड़ा सा समर्थ हैं छः सात दिन का सामान ले सकते हैं, वो छः सात दिन का सामान एक बार ले आएं। ये छोटी छोटी बातें हैं कि थोड़ा सा सावधानी बरतेंगे, बाजार में हमारा कम आवागमन होगा तो भीड़ कम होगी, भीड़ कम होगी तो संक्रमण की संभावना कम होगी। ये जो सारे विषय हैं, वैक्सीनेशन के विषय में बात हो ही चुकी है, ये सारी चीज़ें करें। और देखिए, मैं इस बात को कहना नहीं चाहता, परंतु अच्छा होता कोई हमारे विपक्ष के मान्य सदस्य भी यहाँ होते तो मेरी बात का वो रिस्पॉन्ड कर पाते जो मैं कहने जा रहा हूँ।
जी।
देखिए, विपक्ष की भूमिका ऐसे संकट के काल के अंदर पॉजिटिव भूमिका नहीं रही। सरकार के प्रयासों में कुछ कमी हो सकती है, आप उनको इंगित करिए, लेकिन आप खड़े रहिए साथ में कि भी हम एक साथ खड़े हैं और देश की जनता के साथ कोविड की लड़ाई के अंदर हम पूरी ताकत के साथ एक
नहीं, मैं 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 आपसे सवाल मैं आपसे सवाल कर लेता हूं क्योंकि विपक्ष के कई सवाल रहे हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी लगातार सवाल उठाते रहे हैं कि लोगों को टीका नहीं मिल पाया, जो कोरोना वैक्सीन हुई उस पर उन्होंने सवाल उठाया कि कोरोना वैक्सीन को लेकर तमाम तरह के उन्होंने सवाल उठाया कि लोगों को टीका नहीं मिल पा रहा, वैक्सीन नहीं मिल पा रही है, दवाओं को लेकर उन्होंने सवाल उठाया। कांग्रेस पार्टी लगातार इस पर सवाल उठाती रही है। जाहिर तौर पर यह सवाल सब संसद का सत्र शुरू हो रहा उस दौरान भी आएंगे। क्या कहना है आपका, क्योंकि एक ये कहीं ना कहीं कमी तो देखने को मिली।
नहीं देखिए, नहीं देखिए, पहली बात तो यह है कि जब वैक्सीनेशन प्रारंभ हुआ, वैक्सीन एकदम से तो निर्माण नहीं होगी।
जी,
और मैं समझता हूं कि दुनिया के अन्य देश जो समर्थ देश हैं, जिनके पास संसाधनों की दृष्टि से हमारे मुकाबले बहुत प्रचुरता है, वो भी एक समय उन्होंने लिया, प्रारंभ में नहीं हो पाया कुछ भी किसी के पास। लेकिन यदि हम तुलना करें तो भारत के वैज्ञानिकों ने, भारत के प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में बराबर दो बार वो लेबोरेटरी में सीधे जा जा करके उन्होंने उत्साहित भी किया और उस होते हुए कार्य को देखा भी। उसका परिणाम यह हमने दो वैक्सीन अपनी खुद की निर्माण की, बहुत कम समय में निर्माण करी, फिर उसका वैक्सीनेशन शुरू हुआ। परंतु आप जरा देखिए, मैं जो बात कह रहा था कि उस समय कांग्रेस के बड़े नेताओं ने, मैं राहुल जी की बात नहीं कहता, राहुल जी के विषय में मैं कोई टिप्पणी भी नहीं करना चाहता, परंतु जो सांसद बड़े अध्ययनशील माने जाते हैं, जिनकी बड़ी जानकारी है, मैं नाम नहीं लूंगा, दो सांसद हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, एक अच्छे नेता हैं loksabha के अंदर, एक दक्षिण से आते हैं, उन्होंने पूरे के पूरे वैक्सीन जो निर्माण हुई है उसकी प्रक्रिया पर संदेह व्यक्त कर दिया, उसके बीच में अश्रद्धा निर्माण की।
जी जी। जी
ऐसे मैं उत्तर प्रदेश से आता हूं, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री महोदय ने तो एक ऐसा अजीब स्टेटमेंट दिया कि बाद में उनको खुद शर्मिंदा होना पड़ा उसके ऊपर।
जी।
तो इन सब कारणों से वैक्सीनेशन की जो गति, वैक्सीनेशन की जो डिमांड क्रिएट होनी चाहिए थी वो हुई नहीं।
और ये जो चीज़ें, ऐसा नहीं है कि आप इनको रख लीजिए, इनका एक रखने की एक अलग व्यवस्था चाहिए, जो जितना खर्च होगा उसका एक अनुपात हिसाब बनाना पड़ता है, एक खास टेम्परेचर पर उनको रखना पड़ता है, उनके ट्रांसपोर्टेशन की एक विशेष ट्रांसपोर्टेशन की विशेष व्यवस्था करनी पड़ती है। ये सारी जो चीज़ें जुड़ी हुई हैं उसके कारण से हाथ थोड़ा सा रुका सरकार का भी। और जब ये दूसरी लहर आई तब परेशानी हुई। और अभी भी आज मैं कह रहा हूँ, देखिए आगे बढ़ करके प्रधानमंत्री जी ने खुद एम्स में जा करके अपने घर पर भी तो बुला सकते थे। इस विषय में जागरूकता निर्माण हो, इस विषय में आग्रह निर्माण हो, इस विषय में भरोसा निर्माण हो, खुद जाकर के उन्होंने एम्स में जाकर के वैक्सीन लगवाई।
जी जी राजेंद्र अग्रवाल जी, जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं सीधे स्क्रीन पे प्रधानमंत्री जी का जो काफिला है वो sansad bhavan परिसर परिसर में उसका आगमन हो रहा है।
तो हमारे जो बड़े-बड़े नेता हैं वो लगवा सकते थे।
11 बजे संसद की कार्रवाई शुरू होगी। जाहिर तौर पे संसद का जो मानसून सत्र है आज पहला दिन है और पहले दिन रिमझिम बारिश के बीच संसद का जो मानसून सत्र है उसका शुभारंभ होने वाला है। कई महत्वपूर्ण बिल सरकार इस सत्र में पेश कर सकती है। कार्यसूची की अगर मैं बात करूं तो इस पूरे सत्र के दौरान करीब 23 बिल या इससे अधिक बिल भी सरकार पेश करने की तैयारी में है। विपक्ष के पास भी कई तमाम गर्मा-गर्म मुद्दे हैं, महंगाई का मुद्दा है, किसानों का मुद्दा है, तो एक जोरदार चर्चा देखने को हमें संसद के इस सत्र में देखने को मिलेगी। राजेंद्र अग्रवाल जी, अगर मैं बात करूं कोविड की, कोविड में तमाम तरह के सवाल उठे, राजनीति भी हुई, अभी जैसा आपने भी जिक्र किया टीकाकरण को लेकर। अगर मैं दुनिया का परिदृश्य दर्शकों के सामने रखूं, हमारे देश में 40 करोड़ से ज़्यादा टीके लग चुके हैं। मतलब दुनिया के कई दे, आप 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 देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमारी स्क्रीन पर सीधे। आमतौर पे एक परंपरा रही है, प्रधानमंत्री जी जब आते हैं तो मीडिया से भी वो बात करते हैं। रिमझिम बारिश के बीच देखिए, एक ये भी एक देखने में बड़ा अच्छा लगता है। मैं देखता हूं कि प्रधानमंत्री जी तमाम तरह के प्रोटोकॉल को अलग रख, अलग रखते हैं, खुद छाता पकड़े हुए हैं और आके मीडिया से संवाद भी कर रहे हैं, हर उस परंपरा को निभा रहे हैं जो भारतीय लोकतंत्र।
का स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि आप सबका वैक्सीन का कम से कम एक डोज लग गया होगा, लेकिन उसके बावजूद भी मेरी आप सब मित्रों से प्रार्थना भी है, सदन में भी सभी साथियों से प्रार्थना है कि हम सब कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने में सहयोग दें।
अब ये वैक्सीन जो है बाहू पर लगती है और जब वैक्सीन बाहू पर लगती है तो आप बाहुबली बन जाते हैं और कोरोना के खिलाफ लड़ने के लिए बाहुबली बनने का एक ही उपाय है कि आपके बाहू पर वैक्सीन लगवा दीजिए। अब तक 40 करोड़ से ज़्यादा लोग कोरोना के खिलाफ लड़ाई में बाहुबली बन चुके हैं। आगे भी बहुत तेज गति से इस काम को आगे बढ़ाया जा रहा है। ये पैंडेमिक ऐसी महामारी है जो पूरे विश्व को अपनी चपेट में लिया हुआ है, पूरी मानव जात को अपनी चपेट में लिया हुआ है और इसलिए हम चाहते हैं कि संसद में भी इस पैंडेमिक के संबंध में सार्थक चर्चा हो, सबसे प्राथमिकता देते हुए इसकी चर्चा हो और सारे व्यवहारू सुझाव सभी माननीय सांसदों से मिले ताकि पैंडेमिक के खिलाफ लड़ाई में बहुत नयापन भी आ सकता है, कुछ कमियां रह गई हो तो उसको भी ठीक किया जा सकता है और इस लड़ाई में सब साथ मिलकर के आगे बढ़ सकते हैं। मैंने सभी फ्लोर लीडर से भी आग्रह किया है कि अगर कल शाम को वे समय निकालें तो पैंडेमिक के संबंध में सारी विस्तृत जानकारी उनको भी मैं देना चाहता हूं। तो हम सदन में भी चर्चा चाहते हैं और सदन के बाहर भी सभी फ्लोर लीडर से, क्योंकि लगातार मैं मुख्यमंत्रियों से मिल रहा हूं, अलग-अलग फोरम में सब प्रकार की चर्चा हो रही है, तो फ्लोर लीडर से भी मैं चाहता हूं कि सदन चल रहा है तो एक सुविधाजनक होगा, तो रूबरू मिलकर के उसकी बात होगी। साथियों, ये सदन परिणामकारी हो, सार्थक चर्चा के लिए समर्पित हो, देश की जनता जो जवाब चाहती है वो जवाब सरकार को देने की पूरी तैयारी है।
मैं सभी माननीय सांसदों से, सभी राजनीतिक दलों से आग्रह करूंगा कि वो तीखे से तीखे सवाल पूछें, धारदार सवाल पूछें, लेकिन शांत वातावरण में सरकार को जवाब का मौका भी दें, ताकि जनता जनार्दन के पास सत्य पहुंचाने से लोकतंत्र को भी ताकत मिलती है, जनता का भी विश्वास बढ़ता है और देश की गति भी तेज होती है प्रगति की। साथियों, ये सत्र अंदर की व्यवस्था पहले की तरह नहीं है, सब साथ बैठ करके बैठने काम करने वाले हैं, क्योंकि करीब करीब सबका वैक्सीनेशन हो चुका है। मैं फिर एक बार आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आपसे भी आग्रह करता हूं, आप खुद को संभालिए और हम सब मिलकर के देश की आशा आकांक्षाओं को पार करने के लिए साथ मिलकर प्रयास करें। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।
तो आपने सुना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, जो संसद के मानसून सत्र शुरू होने से पहले मीडिया से आप बात कर रहे थे, मीडिया को संबोधित कर रहे थे। कई महत्वपूर्ण बातें उन्होंने अपने संबोधन में कही हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात उन्होंने यह कहा कि सरकार हर मुद्दे पे चर्चा करने को सदन के भीतर और बाहर तैयार है, लेकिन चर्चा शांतिपूर्ण वातावरण में हो, सदन चले और सभी अपनी बात शांतिपूर्ण एक वातावरण में रखें। हमने देखा कि लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कोविड को लेकर, कोरोना संक्रमण को लेकर देश के मुख्यमंत्रियों के साथ, जो अलग-अलग दलों के नेता हैं उनके साथ समय-समय पर बातचीत की है, डॉक्टरों के साथ भी उन्होंने बातचीत की समय-समय पर, और एक इस वैश्विक महामारी से देश को कैसे बचाया जाए, कैसे निकाला जाए, देश की अर्थव्यवस्था को कैसे संभाला जाए, इन तमाम मोर्चों पर मोदी सरकार ने अपने अपने ढंग से काम किया, कई तरह के राहत पैकेज दिए। हम बात कर रहे थे राजेंद्र अग्रवाल जी राजनीति के ऊपर। जाहिर सी बात है, राहुल जी ने तमाम तरह के सवाल उठाए, कांग्रेस पार्टी ने तमाम तरह के सवाल उठाए। देश में 40 करोड़ से ज्यादा लोगों को टीका लग चुका है, लेकिन टीके को लेकर सवाल फिर भी उठे। प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि टीका फ्री में सबको लग रहा है और टीका लगेगा, आप भी टीका लगवाइए। ये बार-बार राजनीति क्यों इस मुद्दे पे हो रही है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि देश के ऊपर कोई संकट आता है, चाहे वो सीमा पर का कोई संकट हो, चाहे इस प्रकार का वैश्विक संकट जिससे सारी दुनिया और देश इस वक्त रूबरू हो रहा है, हमारे जो विपक्षी दल हैं उसके अंदर अपनी राजनीतिक संभावनाओं को देखने लगते हैं।
जी,
ये एक चिंता की बात है। माने अब जैसे विषयांतर हो जाएगा, मैं ज़्यादा दो तीन वाक्य बोलूंगा उसके ऊपर तो फिर अपने इसी विषय पर आ जाऊंगा।
जी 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 जी
जैसे किसान से संबंधित बिलों का भी विषय है, तो उसमें भी वो अपनी राजनीतिक कुछ उनको लाभ मिल जाए, इसके लिए वो सारी सक्रियता बनाए रखते हैं।
जी।
तथ्यात्मक बातें वो नहीं करते हैं। अब जैसे देखिए, ये जो टीकाकरण की जो बात है, हमको ध्यान होगा कि प्रदेश सरकारों ने बड़ा आग्रह किया कि हमें साहब दीजिए, हम करेंगे साहब, हमें अधिकार दीजिए खरीदने का। या तो उनको इतनी जानकारी नहीं थी कि कुछ दुनिया के अंदर अन्य देशों से आप यदि कुछ चीज़ प्राप्त करना चाहते तो शायद उसके लिए आप उतने सक्षम नहीं हैं, या मतलब जो भी हो, उन्होंने उतना होमवर्क नहीं किया और अपने घर के अंदर भी जो टीका उपलब्ध था उसकी व्यवस्था उन्होंने नहीं की।
जी।
इसी पर होता रहा कि मुफ्त होगा कि ये होगा, बैठ करके तय हुआ था कि 50% टीका तो तब भी प्रदेश सरकारों को मुफ्त ही दिया जा रहा था, 25% की उनकी जिम्मेदारी थी।
जी।
इस पर खूब हंगामा किया।
जी।
अंततः जैसा प्रधानमंत्री जी ने फैसला किया कि नहीं, टीकाकरण तो, टीका तो मुफ्त लगना ही चाहिए, इतने सारे के सारी जिम्मेदारी अपने पर ली।
जी, बिल्कुल।
देखिए एक और बात है, मैं जो बात मैं क्या
जी, मैं मैं राजेंद्र जी आपसे और भी आ, सवाल करूंगा कि सवाल मेरे पास बहुत है और प्रश्नकाल की आज की जो सूची है उसमें सबसे पहले सवाल जो है वो कोविड से जुड़े ही सवाल हैं। अच्छी बात यह है कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने खुद कहा कि सरकार इस मुद्दे पर अपनी हर बात सदन के भीतर भी रखना चाहती है, देश की जनता के सामने भी रख, रखना चाहती है कि सरकार ने देश की लोगों की सुरक्षा के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं। हम इस पर और चर्चा करेंगे। समय एक छोटे से ब्रेक का है, आप देखते रहिए loksabha TV. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा कार्यक्रम AGENDA और AGENDA में आज हम बात कर रहे हैं संसद के मानसून सत्र की, जो आज सोमवार यानी 19 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। अपने तय समय के अनुसार 11 बजे संसद के दोनों सदनों की कार्रवाई शुरू होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इस समय sansad bhavan पहुंच चुके हैं और जैसा हमने आपको ब्रेक से पहले दिखाया, प्रधानमंत्री जी ने कोविड नियमों का पालन करने की एक बार फिर सबसे अपील की। उन्होंने टीकाकरण पर फिर से जोर दिया। साथ ही ये भी कहा कि सरकार हर मुद्दे पर चर्चा करने के लिए सदन में तैयार है। और मैं एक ऐसा बहुत पॉजिटिव संकेत देखता हूं जब सरकार कहती है कि हम हर मुद्दे पर जवाब देने को तैयार हैं, चर्चा करने को तैयार हैं, तो एक ये अच्छा संकेत होता है। रिमझिम बारिश के बीच संसद का मानसून सत्र शुरू होने वाला है। टीकाकरण पे जोर प्रधानमंत्री जी ने आज भी दिया। उन्होंने बार-बार कहा कि आप अपना ख्याल रखिए, टीका जरूर लगवाइए। 40 करोड़ से करीब ज़्यादा लोग टीका लगवा चुके हैं। बाहुबली उन्होंने कहा कि जो टीका लगवाता है वो बाहुबली बन जाता है। और, और एक बात और, एक बात और राजेंद्र अग्रवाल जी, जी जी, बार बार हमने देखा, कई बार देखा प्रधानमंत्री जी ने, चाहे देश के डॉक्टर्स हों, देश के मुख्यमंत्री हों, अलग-अलग पार्टी की सरकारें हैं, सभी के साथ एक समन्वय बनाने की कोशिश की है और सदन में भी उन्होंने ये समन्वय बनाने की एक तरह से अपील की है कि कोविड के मुद्दे पर हम सब एकजुट हों।
कोरोना से लड़ने में, कोरोना से लड़ने के लिए बाहुबली बन जाता है। वो निरंतर संवाद करते हैं, निरंतर समझते हैं, कोई श्रेय का कोई विषय नहीं है, बराबर कहते हैं कि सबने बहुत अच्छा काम किया है।
जी
अब देखिए मैं जो कह रहा था, अब अश्रद्धा निर्माण होने का बड़ा भारी नुकसान होता है।
जी
अब राहुल जी हैं, सवाल खड़े करते हैं, उन्होंने क्यों नहीं वैक्सीन लगवाई अभी तक?
वो वैक्सीन लगवाते, उनका फोटो जाता, भाई मैंने वैक्सीन लगवा ली, आप भी लगवाइए, और जो उनके शीर्ष नेता हैं वो लगवाते, उसका एक परिणाम होता उसका। दूसरी बात देखिए, एक दिन में वैक्सीन निर्माण नहीं हो सकती, वैक्सीनेशन धीरे धीरे ही होगा। वैक्सीन के वैक्सीन के उत्पादन की भी एक गति है, और साथ ही साथ हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर जिला स्तर पर है, ब्लॉक स्तर पर है, हमारी पीएचसीज है, उनके पास हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी भी अपनी एक थोड़ी सी सीमाएं हैं। तो हम एक धीरे धीरे ही उसको कर पाएंगे। धीरे धीरे का मतलब ये नहीं है कि हम कोई बहुत कम कर रहे हैं, हमारा टारगेट है दिसंबर तक हम पूरा वैक्सीनेशन कर रहे हैं। तो इसके इस गति का ध्यान रखते हुए भी हमको सहयोग करना चाहिए। और देखिए, संकट देश के ऊपर कोई पहली बार नहीं आया है, पहले भी संकट आए हैं, देश की आज़ादी के बाद से आए हैं। विपक्ष तब भी था, आज भी विपक्ष है, तब भी विपक्ष था। और विपक्ष के रूप में हमारी भूमिका, हम जो विपक्ष में थे उसको जरा ध्यान करिए, कोई भी संकट आया, इकहत्तर की बात बड़ी बात का तो बड़ा प्रसिद्ध है, अटल जी का जो वाक्य था कि उन्होंने जो इंदिरा जी के विषय में कहा।
जी।
तो इसी प्रकार का एक सामूहिक संकल्प जब जगता है तो जरा सा जनता को भी भरोसा जमता है और संकट को पार पाने में एक सरलता भी होती
राजेंद्र अग्रवाल जी, दो और महत्वपूर्ण सवाल हैं। अगर हम कोविड के जो सवाल हैं उस पर तो आपने जवाब दे ही दिया और सरकार भी कह रही है कि हम भी जवाब देने को तैयार हैं, लेकिन सवाल पेट्रोलियम उत्पाद जो हैं, पेट्रोल तेल की बात मैं करूं, डीजल की बात करूं, जिस तरह उसकी कीमतें बढ़ी हैं, इससे संबंधित एक सवाल भी आज तीसरे नंबर पर है। एक सवाल ये, दूसरा सवाल किसानों का मुद्दा। हालांकि आपकी सरकार ये कहती है कि उसने किसानों के लिए बहुत कुछ किया है, तमाम तरह की कल्याणकारी योजनाएं शुरू की हैं, लेकिन इसके बावजूद बार बार ये सवाल उठता है। सरकार ने ये भी बात कही है कि अगर कोई समस्या है, कोई तथ्य है, तो उस पर हम बात करने को तैयार हैं, लेकिन किस, किसानों का एक वर्ग, कुछ किसान अपनी बात पे अड़े हुए हैं, आंदोलन की बात करते हैं, ये क्या है?
नहीं देखिए, पेट्रोल की यदि बात करें, इसमें कोई संदेह नहीं कि दाम बढ़े हुए हैं।
जी।
कुछ तो उसके वैश्विक कारण है कि जो कच्चा तेल है उसके दाम बढ़े हुए हैं, लेकिन कुछ अर्थव्यवस्था भी कारण है। देखिए, इसमें कोई संदेह नहीं है कि धन तो चाहिए, सरकार को चलाना है, यदि हमें चिकित्सा की भी सुविधाओं को प्रदान करना है तो धन तो चाहिए।
जी। जी।
अब ये ठीक है कि, और मैं समझता हूँ सरकार का अब इस पर जवाब देगी, और मैं समझता हूँ कि यदि आज जवाब नहीं हो तो बाद में फिर इस पर चर्चा भी हो सकती है, विस्तृत जवाब सरकार देगी।
जी।
परंतु पेट्रोल डीजल के माध्यम से देखा जाए तो अधिक से अधिक लोगों का थोड़ा थोड़ा योगदान देश की रेवेन्यू जनरेशन के अंदर हो जाता है।
जी।
उसको कैसे देखेंगे? अब भाई इकोनॉमिक एक्टिविटीज प्रभावित हैं, तो ये भी एक पहलू। और देखिए, प्रदेश सरकार भी इसके अंदर बहुत बड़ी उसको आर्थिक संसाधन जुटता है, प्रदेश सरकार भी तैयार नहीं इसी कारण से कि वो भले ही विषय उठाते हो, उनको भी लगता है कि एक निश्चित आय है।
जी, बिल्कुल। और किसानों से बातचीत के मुद्दे पर क्या कहना?
किसानों के बारे में देखिए जी, मैं समझता हूं कि किसानों के जो ये नेता हैं ये किसान नहीं है ये, और इनको विषय तो पूरा हो चुका, ग्यारह राउंड की बातचीत हो चुकी, बिल के अंदर कोई काला हो तो हमें बता दो, ये पूछ अभी तक नहीं बता पाए, वो लकीर पीट रहे हैं, वो उन्होंने अपनी इज्जत को विषय बना रखा है।
जी।
किसान जो के जिसके नाम पर ये काम कर रहे हैं उसका संतोष, उसकी इज्जत इनका विषय नहीं है, ये अपनी निजी
जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र अग्रवाल जी, आपने हमसे बात की, विभिन्न मुद्दों पर बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रतिष्ठा के कारण से चला रहे हैं।
मुझे भी दीजिए आज्ञा, AGENDA में आज इतना ही। लेकिन आप देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सदन की कार्रवाई शुरू होने से पहले मीडिया से बातचीत करते हुए क्या कहा।
साथियों, सबका स्वागत है।
थोड़ा सा पन्नी आपका पन्नी आ गई।
और मैं आशा करता हूं कि आप सबका वैक्सीन का कम से कम एक डोज लग गया होगा, लेकिन उसके बावजूद भी मेरी आप सब मित्रों से प्रार्थना भी है, सदन में भी सभी साथियों से प्रार्थना है कि हम सब कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने में सहयोग दें।
गिरना मत।
अब ये वैक्सीन जो है बाहू पर लगती है और जब वैक्सीन बाहू पर लगती है तो आप बाहुबली बन जाते हैं और कोरोना के खिलाफ लड़ने के लिए बाहुबली बनने का एक ही उपाय है कि आपके बाहू पर वैक्सीन लगवा दीजिए। अब तक 40 करोड़ से ज़्यादा लोग कोरोना के खिलाफ लड़ाई में बाहुबली बन चुके हैं। आगे भी बहुत तेज गति से इस काम को आगे बढ़ाया जा रहा है। ये पैंडेमिक ऐसी महामारी है जो पूरे विश्व को अपनी चपेट में लिया हुआ है, पूरी मानव जात को अपनी चपेट में लिया हुआ है और इसलिए हम चाहते हैं कि संसद में भी इस पैंडेमिक के संबंध में सार्थक चर्चा हो, सबसे प्राथमिकता देते हुए इसकी चर्चा हो और सारे व्यवहारू सुझाव सभी माननीय सांसदों से मिले, ताकि पैंडेमिक के खिलाफ लड़ाई में बहुत नयापन भी आ सकता है, कुछ कमियां रह गई हो तो उसको भी ठीक किया जा सकता है और इस लड़ाई में सब साथ मिलकर के आगे बढ़ सकते हैं। मैंने सभी फ्लोर लीडर से भी आग्रह किया है कि अगर कल शाम को ये समय निकालें तो पेंडेमिक के संबंध में सारी विस्तृत जानकारी उनको भी मैं देना चाहता हूं। तो हम सदन में भी चर्चा चाहते हैं और सदन के बाहर भी सभी फ्लोर लीडर से, क्योंकि लगातार मैं मुख्यमंत्रियों से मिल रहा हूं, अलग अलग फोरम में सब प्रकार की चर्चा हो रही है, तो फ्लोर लीडर से भी मैं चाहता हूं कि सदन चल रहा है तो एक सुविधाजनक होगा, तो रूबरू मिलकर के उसकी बात होगी। साथियों, ये सदन परिणामकारी हो, सार्थक चर्चा के लिए समर्पित हो, देश की जनता जो जवाब चाहती है वो जवाब सरकार को देने की पूरी तैयारी है। मैं सभी माननीय सांसदों से, सभी राजनीतिक दलों से आग्रह करूंगा कि वो तीखे से तीखे सवाल पूछें, धारदार सवाल पूछें, लेकिन शांत वातावरण में सरकार को जवाब का मौका भी दें, ताकि जनता जनार्दन के पास सत्य पहुंचाने से लोकतंत्र को भी ताकत मिलती है, जनता का भी विश्वास बढ़ता है और देश की गति भी तेज होती है, प्रगति की। साथियों, ये सत्र अंदर की व्यवस्था पहले की तरह नहीं है, सब साथ बैठ करके बैठने काम करने वाले हैं, क्योंकि करीब करीब सबका वैक्सीनेशन हो चुका है। मैं फिर एक बार आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आपसे भी आग्रह करता हूं, आप खुद को संभालिए और हम सब मिलकर के देश की आशा आकांक्षाओं को पार करने के लिए साथ मिलकर प्रयास करें। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।